एक सामान्य सी Coffee को कैसे हार्वेस्ट किया जाए, कैसे उसका उत्पादन लिया जाए कि वो दुनिया की सबसे महंगी Coffee बन जाए। आज मैं आपको ऐसी ही Coffee के बारे में बताऊंगा जिसका एक कप पीने के लिए आपको लगभग 20, 25, 30 हजार रुपए देने पड़ते हैं। मैं बात कर रहा हूं दुनिया की सबसे महंगी Coffee के बारे में। पौधा भी वैसा ही होता है जैसा सामान्य Coffee का होता है, लेकिन कुछ ऐसा किया जाता है हार्वेस्टिंग के टाइम कि वो दुनिया की सबसे महंगी Coffee बन जाती है और बड़े-बड़े लोगों के घरों में कपों के अंदर वो सजाई जाती है। अब उसका उत्पादन कैसे होता है अगर ये जान लोगे तो आपको हैरानी भी होगी और बहुत से लोगों को उसके बाद में Coffee जो है वो पीना पसंद भी नहीं रहेगा। खैर दोस्तों, मैं Video की शुरुआत करूं और आपको एक अलग प्रकार की खेती जिसका दुनिया में बहुत ज्यादा मांग है, इतनी मांग कि अगर आप उस Coffee को जंगल से हार्वेस्ट करते हैं तो 1500 डॉलर पर केजी के हिसाब से बेच सकते हैं, और अगर आप खुद के यहां पर अपने फार्म में छोटे पिंजरों के अंदर उसे हार्वेस्ट करते हैं तो आप उसे लगभग 150 डॉलर पर केजी के हिसाब से बेच सकते हैं। दोनों ही स्थितियों में हजारों के अंदर किलो का भाव है और एक स्थिति में तो लाखों के अंदर है। खैर दोस्तों, हम Video की शुरुआत करें उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए और उसी के साथ जल्दी से मुझे इंस्टाग्राम पर जाकर फॉलो कर लीजिए। तो दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले मैं एक डिफरेंस बता देता हूं। आपने चॉकलेट खाई होगी और चॉकलेट की खेती कैसे होती है इसलिए मैंने एक Video भी बनाई थी, उसके अंदर हमने जिक्र किया था कोकोआ का। एक इस प्रकार का फ्रूट होता है, उसको आप तोड़ते हैं तो उसके अंदर छोटे-छोटे बीन्स निकलते हैं, उन्हें आप सुखाते हैं और उन्हीं ड्राई बीन्स से आपकी चॉकलेट बनती है। लेकिन Coffee जो है उसका थोड़ा सा सिस्टम अलग होता है। Coffee का पौधा कुछ ऐसा होता है, उसके ऊपर छोटे-छोटे बीन्स लगते हैं। आमतौर पर इन बीन्स को तोड़ लिया जाता है, सुखा लिया जाता है, Coffee बनाकर आपके पास भेज दी जाती है। लेकिन दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि जो दुनिया की सबसे महंगी Coffee है उसे कहा जाता है civet coffee. जो आगे का अक्षर है ना CIVET, इसे जाकर गूगल पर सर्च करोगे तो इस बिल्ली का रूप आपको दिखाई देगा और यही है जिसके जरिए जो Coffee तैयार होती है वो दुनिया की सबसे महंगी Coffee है। होता क्या है दोस्तों, आप लोग जब एक चीज नोट करेंगे, गूगल पर सर्च करना civet और दूसरा Kopi Luwak, ये दोनों शब्द सर्च करने पर आपको लगभग कहानी समझ आ जाएगी। लेकिन मैं आपको समझा देता हूं होता क्या है कि जब पौधे के ऊपर ये बीन्स लग जाते हैं तो इनको हार्वेस्ट करने के लिए हाथों से नहीं तोड़ा जाता, इनके ऊपर इन बिल्लियों को छोड़ दिया जाता है। जंगल में आमतौर पर ये बिल्लियां जो है इस पौधे के ऊपर जो बीन्स लगते हैं इनको खाती है।
इनको खाती है तो इनका पेट इन बीन्स को डाइजेस्ट नहीं कर पाता, और जब डाइजेस्ट नहीं कर पाता तो वो उन्हें सीधा पोटी के अंदर निकाल देता है, और उसके बाद में जो निकाल देता है वो कुछ इस प्रकार का होता है, उसे हार्वेस्ट कर लिया जाता है, फिर उसे धोया जाता है, फिर सुखाया जाता है और इसे बेचा जाता है, और इसे कहते हैं civet cat coffee. और ये होती है दुनिया की सबसे महंगी कॉफी। जहां पर जंगलों के अंदर आमतौर पर कॉफी के पौधे होते हैं, वहां से जब इसे कलेक्ट किया, किया जाता है नीचे से उठा के, तो, तो इसका रेट है पंद्रह सौ डॉलर पर केजी। और अगर आज के टाइम में पिंजरों के अंदर इन बिल्लियों को पाल पाल के लोग बड़े स्तर पर इसकी खेती कर रहे हैं, वो क्या करते हैं, पौधे के ऊपर बिल्ली को नहीं रखते, वो खुद हार्वेस्ट करके बीज लाते हैं, फिर इसको खाने के लिए देते हैं, ये खाती है, फिर पोटी करती है, तो उस पोटी को इकट्ठा करके सुखा के और बाजार में डेढ़ सौ रुपए, डेढ़ सौ डॉलर, माफ कीजिएगा डॉलर, डेढ़ सौ डॉलर पर केजी के हिसाब से लगभग बारह तेरह हजार रुपए के पर केजी के हिसाब से बेचा जाता है। तो अब कुछ फार्म ऐसे भी खुले हैं जो ऑर्गेनिक civet coffee कहते हैं। उन्होंने क्या किया है कि कॉफी के प्लांट लगा लिए और जिस एरिया में लगाए उसके आसपास जालियां लगा ली और उनके बीच में इन बिल्लियों को छोड़ दिया और वो रोजाना इनकी पोटी को हार्वेस्ट करते हैं। तो ये कॉफी जो है ये दुनिया की सबसे महंगी कॉफी है और बड़े अमीर अमीर घरों के अंदर जो लाखों की कॉफी अफोर्ड कर पाते हैं उनके यहाँ पर इस कॉफी का इस्तेमाल आम खास होता है। खैर दोस्तों, ये पोटी खाने वाली जो कॉफी है इसके बारे में आपका क्या विचार है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और मेरी बात पर विश्वास ना हो तो एक बार जाइए और गूगल पर जरूर सर्च कीजिए। अगर आपको मेरी बात सच्ची लगे तो आइएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वरना जो भी आपकी हिदायत हो, आपका कमेंट हो, उसे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। देखते रहिए abc india।